मम्मी मुझे बहुत ठन लग रही है हाँ मम्मी मुझे भी हाँ बच्चो जंगल में अचानक से ठन बढ़ गई है और तुम डरो मैं मैं हूना तुम्हारे साथ मैं तुम दोनों को ठन नहीं लगने दूंगी पूरे जंगल में सनाटा फेला हुआ था क्योंकि ठन का मोसम शुरू हो चुका था जिन पंचियों ने अपने गोसले पक्के किये थे उन्हें तो कुछ नहीं हो रहा था पर जिनों ने अपने गोसले पक्के नहीं बनाए थे उन्हें सरदी के मोसम में बाहर ही ठन में रहना प खोल कर बेटे हो, इससे आच्छा तो हम बाहर खुले में ही अपना घोसला बनाते अरे गोरी, बाहर हलकी बरबारिश हो रही है, मैं उसी का मज़ा ले रहा हूँ आओ, तुम भी बाहर आजाओ रे नेदू, आप एक काम करो, आप घोसले के बाहर चले जाओ और जो मज़े लेने हैं ले लो, ऐसे हमें ठन के मज़े ना दो कालू बाहर चला जाता है, और बाहर से गुसले का दर्वाजा लगा देता है इधे रानो चुडिया लाडो चुडिया के पास आ जाती है रानो, क्या हुआ, क्या बात है? लाडो, मैं मेरे मा और पिता जी के पास कुछ दिन रहने के लिए जा रही हूँ यहाँ ठन बढ़ गई है पर रानो, तुम्हारे मात पिता तो बर्फिले पहाडो पर रहते हैं ना तो क्या तुम्हें वहाँ पर ठन नहीं लगेगी? अरे नहीं नहीं, वहाँ मेरा परिवार बर्फ के इगलू घर में रहता है लाडो, तुम ऐसा क्यों नहीं करती? तुम भी चलो मेरे साथ हम कुछ दिन वही पर रहकर वापस आ जाएंगे मम्मी, चलो ना हमें भी देखना है इगलू का घर सारे मिलकर रानों के मा पिता जी के इगलू के घर के तरफ निकल पड़ते है अरे, ये जंगल में अचानब इतनी सरदी कैसे बढ़ गई? अगर जल से घूसले का इंतजाम नहीं हुआ तो लगता है यही पठन से जान निकल जाएगी कुछ समय उढने के बार लाडो और रानों बर फिले पहाडों की तरफ आ जाते है रानों, यहाँ पर तो हमारे जंगल से भी ज़्यादा ठंड है अरे, नहीं नहीं लाडों, तुम घबराओ मत, बस थोड़ी देर और हम घर के पास पोँचने ही वाले है, तुम देखना, वहाँ पर तुमें बहुत अच्छा लगेगा वो सब चाही रहे थे, के तभी एक शिकारी पंची ने उनका रास्ता रोक लिया अरे, वा, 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 क्या बात है, इतनी कड़कडाती ठंड में, मस्त गर्मा गरम मास खाने को मिलेगा शिकारी को देखकर सारे डर जाते ही, शिकारी पंची उनका रहमला कर नहीं वाला था, के तभी एक पंची बीच में आ जाता है रुग जा, वरना इसका अंजाम बहुत बूरा होगा, तु मेरा कुछ नहीं बिगार पाएगा, हज्जा मेरे रास्ते से, नहीं तो मैं तुझे भी नहीं छोडूँगा शिकारी पंची उस पर हमला करने ही वाला था, के तभी उपर से किसी ने एक बड़ा सा नारियल शिकारी पंची के सिर्पर भिरा दिया अरे, ये किस ने किया? ये मैं ने किया है, अब चल यहां से 921 हो जा, मैं तुम दोनों को देख लूँगा हाँ, हाँ, चल, अब निकल, शिकारी चिल वहां से भाग जाता है दोनों रानों और लाडों के पास आ जाते है पिता जी, भैया, आप यहां अच्छा हुआ, आप यहां पर आ गए, वरना वो शिकारी चिल हम सब को मार ही देता अरे एसे कैसे भैना, हमारे होते हुए, तुमें कुछ नहीं होगा पर बेटी, यह चिडिया कोन है तुमारे साथ, इसे पहले तो नहीं देखा इसका नाम लाडो है, और यह दो इसके बच्चे है, मैं ही इसे मेरे साथ लेकर आई हूँ तुमने अच्छा किया, जल्दी चलो, बाहर बहुत ठंड है, हमारा घर ज्यादा दूर नहीं है सारे वहां से उड़कर इगलू के घर के पास आ जाते है सारे अंदर चले जाते है रानो, इस घर को तो दर्वाजा ही नहीं है, और फिर भी यह अंदर से कितना गरम है, लेकिन ऐसा कैसे? अरे बेटी, अंदर की गरमी अंदर ही रहती है, और बाहर की ठंड बाहर अपने नानी को देख कर बच्चे बहुत खुश हो जाते है, और भाग कर उनके गले लग जाते है मेरे प्यारे बच्चे और हाँ लाडो बेटी, इस इगलू के घर के अंदर हमारे अलावा और कोई शिकारी पंची नहीं आ सकता सोनो और पिंकी नानी के गर आकर बहुत खुश थे, उन्हें भी बर्फ का इगलू घर बहुत पसंदा गया था ममी, हमें बहुत भूग लगी है, बच्चो थोड़ी देर रुख जाओ, मैं तुम्हारे लिए गर्मा गरम समोसे बनाती हूँ ममी, तब तक हम बर्फ में बाहर खेलने के लिए जाए, ठीक है बच्चो, पर ज़्यादा दूर मत जाना, यही पास में ही खेलना बच्चे बाहर बर्फ में खेलने के लिए चले गए नानी ने सब के लिए गर्मा गरम समोसे बना दिये चलो बच्चो, खाना तयार है खाने का नाम सुनते ही बच्चे दोड़कर घर के अंदर आ गए सबने मिलकर खाना खा लिया नानी के हाथ के समोसे खा कर बच्चे बहुत खुश हो गए अब तुम सब आराम करो, हम बाहर आग जला कर बेटे है नानी और रानों ने मिलकर सुके घास का बिस्तर लगा दिया सारे इगलू के घर में सो गए बाहर बच्चो के नानों और मामा आग जला कर बेट गए रानों और लाडों उनके पास आ जाती है बच्चो, तुम सोए नहीं अभी तक? नहीं पिताजी, हम ये सोच रहे थे क्यों ना हम हमारे जंगल में ऐसा ही इगलू का घर बनाए हाँ हाँ, क्यों नहीं, जरूर बनाओ पर बच्चो, इसे बनाने में तो बहुत मेहनत लगती है और बहुत परेशानिया भी उठानी पड़ती है भारी वजन के बर्फ के टुकड़े उठाने पड़ते है उनको एक के उपर एक रखते हुए जाना पड़ता है तब जाकर बनता है बर्फ का इगलू घर लाडो, अगर हमारी कोई मदद करेगा तब हम हमारा बर्फ का इगलू घर जरूर बना सकते है कुछ दिन ऐसे ही बिच जाते है मा ये चार-पाच दिन कैसे बिच गए हमें पता ही नहीं चला अब हमें चलना होगा जंगल लोटकर हमारे नए घुसलों का इंतिजाम करना होगा और थोड़े दिन रुख जाओ बच्चो वेसे भी तुम तो बहुत दिनों बाद आई हो नहीं मा जी हम फिर कभी वापस आएंगे पर अब हमें चलना होगा बच्चो का स्कूल भी है जादा दिन छुट्टिया पर जाएगी तो बच्चो की पढ़ाई पर असर हो जाएगा बच्चो का घर जाने का मन ही नहीं कर रहा था लेकिन उन्हें स्कूल की पढ़ाई भी पूरी करने थी सारे अपने घर की तरफ निकल पड़ते हैं अच्छा तो तुम वापस जा रहे हो अब मैं देखता हूँ कि तुम्हें कोन बचाएगा बच्चो अब तुम यहां से जा सकते हो जल्दी वापस आना बाई बाई नानू बाई बाई तब जल्दी वापस आएंगे नानू सारे अपने जंगल वापस आ जाते है रानू क्यों न हम भी इगलू का घर बनाए हाँ लाडो लेकिन हमें किसी की मदद लेने होगी वो दोनों बाते कर ही रही थी तबी भूरा कवा वहां पर आ जाता है अरे भूरे तू यहां पर क्या कर रहा है मैं इन लकडियों से गोस्ता बनाने वाला हूँ पर ठंड इतनी ज्यादा है कि मुझे लकडिया डूनने में बहुत परिशाने हो रही है मुझे और लकडियों की जरूरत है भूरे तुम ऐसा क्यों नहीं करते गोस्ता बनाने में हमारी मदद करो और तुमें लकडिया डूनने के भी जरूरत नहीं है क्या पर हम गुसला किस चीज का बनाएंगे हम बर्फ का इगलू घर बनाएंगे बर्फ का इगलू घर मैं समझा नहीं भूरे तुम बस हमें बर्फ उटाने में मदद करो बाकी का काम हम देख लेंगे जैसा रानों और लाडों ने बताया वैसे भूरा बर्फ को लाता और जैसे जैसे वो बताती वहाँ पर बर्फ को रख देता शिकारी चील उनका पीचा करते-करते जंगल में आ गया अच्छा तो तुम दोनों यहाँ पर हो इधर तीनों ने मिलकर बर्फ का इगलू घर तयार कर दिया कुछी देर में भूरे का भी इगलू घर बनकर तयार हो गया तभी महाँ पर गोरी और कालू कवा आ जाता है अरे वाह, क्या घर बनाए है क्या हम भी ऐसे घर बना सकते है हाँ हाँ, क्यू नहीं अगर कालू मदद करेगा तो हम आपकी इगलू घर बनाने में जरूर मदद करेंगे हाँ हाँ, तुम तो बना लोगे पर मेरे जैसे बूरी चिडिया का क्या मैं क्या, मैं तो सिर्फ दो-तीन मेहनों के मैमान हूँ ऐसी बात नहीं है मीनू मौसी अगर भूरा और कालू कवा आपकी मदद करेंगे तो हम भी आपके लिए इगलू घर बना देंगे एके करके सारे पंचियों ने इगलू के घर बना दिये इधर शिकारी चिल जंगल में आ जाता है अरे भागो, शिकारी पंची अरे भागो, छुप जाओ सारे अपने अपने इगलू के घर में छुप जाते है शिकारी चिल एके करके इगलू के घरों को अपने चोच और पंजों से तोड़ने की कोशिश करने लगा अरे ये क्या, ये बर्फ के घर तो बहुत पक्के है मैं एक काम करता हूँ बाहर ही पंचीयों का इंतजार करता हूँ पंची अंदर मस्त गरम बैटे थे और इदर चिल ठन में ठी ठूरते हुए बैठा था रागभर ठन में बैटने की वज़े से शिकारी चिल बर्फ में चम जाता है सारे बंचीयों को शिकारी चिल से चुटकारा मिल जाता है